जनपत मुरादबाद में मजोला थाना शेत्र लाकड़े फाजल पुर में मोड पर ट्रक से बचने के चकर में एक आटो अनियंत्रित होकर पलट गया इस हाथसे में आटो चालक सहेत पिता पुत्र घायल हो गए हाथसे के जानकारी लगते ही मौके पर पहुंचे पुलिस ने 108 एंबुलेंस की मदद से तीनो घायलों को उपचार के लिए जिलास पताल में भरती कराने के साथ ही हाथसे के जानकारी घायलों के परिवार को दे गटना की जानकारी लगते ही घायलों की परिजन भी जिलास पताल पहुंच गए मज़ौला थानशेट्र के एकता कॉलनी के रहने वाले दीपक सकसेना के कुंदर की थानशेट्र में डोम घर में इंवर्टर बैटरे की दुकान है दिपक सकसेना दुकान के लिए काउंटर और कुछ सामान लेकर चालक ब्रचेश के आउटो में माल लेकर अपने पुत्र अनम सक्सेना और आटो चालक ब्रिजेश घायल हो गए हाथसे के जानकारी लगते ही मौके पर पहुंचे पुलिस में तीनों घायलों को 108 एंबुलेंस की मदद से उपचार के लिए जिला अस्पिताल में भरती कराया जहां घायलों का उपचार चल रहा है अंडल का नाम अपका मेरा दीपड सक्सिया नाम है अच्छा क्या करते हैं आप इनवेटर प्रेटिका ने रहा है कहा जाता थे आप कहा थे तो कहा गटना घटी है यह लाकिफाल मोड पर वाई किस चीछ से गटना हुए क्या होता और तो तो पराइब रहार से प्रकाई यह नों नहीं उससा पजाने के लिए जो इस तरह से वह कट लिया तो पलड़िया वाई सब्सक्राइब आप तीन लो सब्सक्राइब तो प्रणा जाना था मुझे तो प्रणा पर प्रणा खुली आप दुखली विए वह समान लेके जाना था जाना था जो जिए पिता गदाब पदानी माई से